अथ श्रीयोगवासिष्ठे निर्वाणप्रकरणस्य उत्तरार्धे त्रिचत्वारिंशदधिकशततमः सर्गः। मुनिरुवाच। सर्वेषामेव धर्माणां कर्मणां शर्मणामपि पण्डितः पुण्डरीकाणां मार्तण्ड इव मण्डनम्। आत्मज्ञानविदो यान्ति यां गतिं गतिकोविदाः। पण्डितास्तत्र शक्रश्रीर्जरतृणलवायते। पाताले भूतले स्वर्गे सुखमैश्वर्यमेव वा। न तत्पश्यामि यन्नाम पाण्डित्यादतिरिच्यते। पण्डितस्य यथा भूता वस्तुदृष्टिः प्रसीदति। दृगिवेन्दौ निरम्भोदे सकलामलमण्डले। इदं दृश्यमविद्यात्म ब्रह्म सम्पद्यते क्षणात्। बुधस्य बोधात् श्रग्दाम सर्पत्वमिव शाम्यति। यत्स्थितं ब्रह्मणि ब्रह्म कृतास्तेनैव सत्यता। स्वभावैकात्मिकाः संज्ञा देहसर्गक्षयादिकाः। सर्गो विद्यत एवायं न यत्र किल किञ्चन। तस्य धर्माणि कर्माणि न चैवाक्षरमालिका। पृथिव्यादि सम्भवति चेत् तत्सकारणमस्तु तत्। तदेव यत्र नास्त्येव तत्र किं तस्य कारणम्। ब्रह्मणः प्रतिभातं यत्तदिदं जगदुच्यते। तेनैव कुत एतानि पृथिव्यादीनि क्व कारणम्।
स्वप्नद्रष्टुर्दृश्यनृणामस्ति काल्पनिकं यथा। न वास्तवं पूर्वकामं जाग्रत्स्वप्ने तथा नृणाम्। यथा प्राक्कर्म पुंस्त्वे च स्वप्ने पुंसां न विद्यते। इह जाग्रत् स्वप्ननृणां भातानामपि नो तथा। जीवः सर्वेषु सर्गेषु स्वप्नार्थान्निखिलान्मिथः। प्राक्कर्मसत्त्वं मिथ्यात्म यथा वासनमेषु च। सर्गादावथ देहान्ते भान्ति स्वप्नार्थवन्मिथः। यथा संवेदनं जीवाः सन्तो सन्तश्च तेन ते। यथा संवेदनं सर्वे भान्ति भावयतस्ततः। ते सन्त्यात्मन्यपि स्वप्ने जाग्रतीवार्थदा मिथः। सङ्कल्पसंविदग्रस्थ वस्तुनिष्ठतया स्फुटं फलं चाप्नोति ते स्वप्ने लोकनिष्ठतया स्फुटः। शुद्धा संवित्स्वभावस्था यत्स्वयं भाति भास्वरा। तस्या भानस्य तस्यास्य जाग्रत्स्वप्नाभिधाः कृताः। सर्गादावथ देहान्ते भातं यद्वेदनं यथा। तत्तथा मोक्षमेवास्ते तदिदं सर्ग उच्यते। जाग्रत्स्वप्नार्थसार्थस्य संविदश्च न भिन्नता। अस्त्यप्रतिघरूपायाः प्रकाशालोकयोरिव।
अग्न्यौष्णयोरिव तथा वातस्पन्दनयोरिव। द्रवाम्भसोरिवावीचि वा शैत्यानिलयोरिव। सर्वमप्रतिघं शान्तं जगज्जातमसन्मयम्। इत्थं सन्मयमेवास्ति नास्त्यर्थेन च संयुतम्। ब्रह्म प्रोद्भूय मृत्वा च दृश्यानुभवरूपि च। चिन्मात्रमजरं शान्तमेकमेवामलं स्थितम्। कार्यकारणतार्थानां या यथा हृदि कल्पना ब्रह्मणा पुरुषेणेव नगर्यन्तस्तथैव सा। ब्रह्मणो हृदि सर्गोऽयं हृदि ते स्वप्नपूर्यथ। कार्यकारणता तत्र तथास्ते भिहिता यथा। संविद्घनोदरे सर्गे कार्यकारणता स्थिता। तथा यथोहिता तेन त्वया वा कल्पनापुरम्। चिता सङ्कल्परूपिण्या सर्गे सङ्कल्पपत्तने। त्वयैव स्थापिता संस्था कार्यकारणरूपिणी। आकाश एव कचनं यच्चित्ते स्वात्मरूपिणी। नियतं सन्निवेशत्वात् तदन्तः सर्ग उच्यते। या संविद्रव्यवस्थास्ते हृदि सङ्कल्पपत्तने सैषा स्वभावसंसिद्धिः कार्यकारणतार्थजा। प्रथमं यद्यथा भाति चित्त्वमस्ति तथेह तत्। तस्यैव नियतिः कालो देशादीत्यभिधा कृता।
या नामाशु यथा भाति चेतनाकाशशून्यता। तया तथा वस्तुतया कार्यकारणताश्रिता। चिच्चमत्कारमात्रेऽस्मिन् सर्गाभे भावरूपिणि। पूर्वं भावाः प्रवर्तन्ते पश्चात् सर्गाभिधाविदः। शून्यतास्त्रिजगद्रूपास्तथा चिद्व्योमनि स्थिताः। अनन्याः पवने सौम्ये स्पन्दसत्ता यथा निजाः। व्योम्नि शौशिर्यनैविड्यं यथा नीलमिति स्थितम्। चितिचेतननैविड्यं तथा सर्ग उपस्थितम्। आभात एव भातेऽस्मिन् कृच्छ्रात् सर्गे विसर्गता। बुध्यते रज्जुभुजगे रज्जुरूपं यथा पुनः। मृतः स स्वप्नवत् सर्वः सम्पश्यति पृथग् जगत्। तच्चान्यदिदमन्यच्च नित्याप्रतिघमम्बरम्। व्याध उवाच। परतः सुखदुःखार्थं देहः सम्पद्यते कथम्। किमस्य हेतुः के वास्य हेतवः सहकारिणः। कुर्वन्ति धर्माधर्माश्चेत्तेन प्रतिघरूपिणा। तदस्याप्रतिघं रूपं कुर्वन्तीत्यसमञ्जसम्। मुनिरुवाच। धर्माधर्मौ वासना च कर्मात्मा जीव इत्यपि। पर्यायशब्दभारोऽत्र कल्प्यते न तु वास्तवः।
चित्वात् कल्पितचित्त्वेन स्वयं चिन्नभसात्मनि। कृतानि नामान्येतानि कश्चिदस्तीति चेतसा। संविदात्मा स्वयं चित्वाद्देहं वेत्ति खमेव खे। मृत्वा सन्तं सन्तमिव सङ्कल्पस्वप्नयोरिव। स्वयं स्वप्न इवाभाति मृतस्य परलोकधीः। तमेव पश्यति चिरं न तत्राप्यस्ति सत्यता। मृतं निर्माति चेदन्यः कथं वास्य स्मृतिर्भवेत्। कथं वा स्यात् स एवासौ चेतनत्वं तमेव खम्। मृतौ न जायते तस्माच्चेतसैव स केवलम्। इहायमित्थमित्येव वेत्ति खे वासनात्मकम्। स्वमेव भावमभ्यस्तमास्ते सोऽनुभवंश्चिरम्। स्फुटप्रत्ययवांस्त्वत्र सत्यमित्येव वेत्यलम्। खात्मा खमेव तत्रैव स्वप्नाभं दृश्यमाहरन्। पुनः स्वमरणं वेत्ति पुनर्जन्म पुनर्जगत्। अलीकजालमेवं खे पश्यन् प्रत्येकमास्थितः। पश्यत्याचारयत्यत्ति किञ्चित् कश्चिन्न कस्यचित्। इत्येवं जगतां सन्ति कोटीनां कोटिकोटयः। परिज्ञातास्तु ता ब्रह्म केवलं दृश्यमन्यथा। ताभिर्न कस्यचित् किञ्चिदावृतं न च सन्ति ताः। तासां च वेत्ति प्रत्येकमिदमेव जगत्विति। भूतानि तासां प्रत्येकं तथैवान्योन्यमास्थिताः।
सत्यान्येवासत्यदृष्ट्या सत्यदृष्ट्या त्वजं पदम्। सद्यद्विदितवेद्यस्य तदज्ञस्यासदक्षयम्। असद्यत् सम्प्रबुद्धस्य तत्सदज्ञस्य सुस्फुटम्। चितेर्यद्यद्यथा भानं तत्तत्सत्यं यथा यतः। सद्रूपाणि समग्राणि भूतानीमान्यथो मिथः। नित्यमन्योन्यसत्यानि तानि तान्येव वाप्यतः। किल संविद् विनिर्णेयं रूपमप्रतिघं यतः। संविन्मात्रविनिर्णेयं कान्यता नान्यता कथा। यथा संवेदनं भाते वस्त्वौघे क्व द्वितैकते। तदेवेदमिदं ज्ञप्ते स्तदेवेदं भवत्यलम्। तदेवैतत्तदेवेति भवेज्ज्ञप्तेरसत्यतः। तच्चेदर्थस्ततो ज्ञप्तेर्नायं तस्याः पृथक् स्थितः। स्थिते ज्ञप्त्यात्मनि त्वर्थे त्वज्ञप्त्यायं ततो व्रजेत्। ज्ञानं यदेव तज्ज्ञेयं ज्ञेयस्यासम्भवात् पृथक्। यथा ज्ञानमतो ज्ञेयं तनोत्यात्मानमात्मना। पश्यन्तोऽपि मिलन्तोऽपि पृथक् सर्गा न किञ्चन। सत एवासतोऽज्ञस्य मूर्खज्ञातांस्तु वेद्मिनो। एकं प्रबोधतः सर्वे चिन्मात्रं तावदात्मकम्। तदेवानेकसंवित्या सहस्रं चिज्जडात्मनाम्। एकं तथा च चिन्मात्रं स्वप्ने लक्षात्मतिष्ठते।
पुनर्लक्षात्मतत्स्वप्नादेकमास्ते सुषुप्तके। चिद्व्योम्नि स्वप्नसंवित्तिर्या सैव जगदुच्यते। सुषुप्तं प्रलयः प्रोक्तस्तस्मान्न्यायोऽयमेव सन्। एकैव संविन्नानात्वं नृलक्षत्वं च गच्छति। शून्यत्वं च तथार्थत्वं स्वप्नसङ्कल्पयोरिव। इदमप्रतिघं सर्वं किल वेदनमात्रकम्। शुद्धं तद्वद्यथा यत्र भाति तत्र तथा भवेत्। एकैव संवित्सर्गादौ भवत्यग्न्यम्बुखादिकम्। पृथिव्यादि तावत् सर्गार्थं स्वप्नसङ्कल्पयोरिव। संविदाकाशरूपैव भाति पृथिव्यादिनामिका। यत्तदेव खमेवेदं जगदित्येव भासते। संवित् सप्रतिघं भाति भाति चाप्रतिघं तथा। न वस्तुतस्तु प्रतिघा संवित्सान्ते निवर्तते। यासि पूर्वां पश्चिमां च दिशं वेत्सि चिरं विदन्। प्रतिघं नाम ते नास्ति न च सप्रतिघा क्वचित्। दृष्टं सङ्कल्पितं चार्थं सहाभ्यस्यति यश्चिरम्। सोऽवश्यं तदवाप्नोति न चेच्छान्तो निवर्तते। यासि पूर्वां पश्चिमां च दिशं वेति चिरं विदन्। य आस्ते यात्यसौ तत्तामन्यस्त्यक्त्वा तु नेतराम्।
दृष्टः सङ्कल्पितश्चार्थः स्यामित्यचलसंविदः। द्वयं भवेद्द्वयं नश्यत्यन्यस्याचलसंविदः। दक्षिणादुत्तरां वाशां यामीत्यचलसंविदः। द्वयं भवेद्द्वयं नश्यत्यन्यस्याचलसंविदः। खे पुरं स्यां भुवि मृगः स्यामित्यचलसंविदः। द्वयं भवेद्द्वयं नश्यत्यन्यदन्यत्तु तज्जगत्। एकं प्रबोधतः सर्वं चिन्मात्रं तावदात्मकम्। तदेवानेकसंवित्या सहस्रं चिज्जडात्मनाम्। शरीरमस्त्वप्रतिघमत सप्रतिघं च वा। स्वप्नात्मकोऽयं संसारो जीवस्येह परत्र च। एतन्म्लेच्छादिदेशेषु मृतानां दर्शनात् पुनः स्मृतिपूर्वं च कथनात् प्रत्यक्षमनुभूयते। ये मृता भस्मसाज्जाता म्लेच्छदेशेषु ते पुनः आगत्य कथयित्वार्थं गच्छन्त्यप्रतिघात्मकाः। एष चेज्जीवतो धर्मस्तद्देशान्तरगे जने। मृत इत्येव बुद्धेऽर्थे कस्मान्नैव प्रवर्तते। जीवधर्मः सोऽपि संश्चेन् मृतधर्मोऽपि किं न सन्। यादृग अनुभवस्त्वस्मिन् समे न्यायद्वये स्थिते। स्वप्नवज्जगदाभानमित्येवं सत्यखण्डितम् आर्यानुभवशास्त्राणामनेनास्त्येकवाक्यता।
दृष्टिजालं जनौघानां पश्यतामिन्दुमन्दिरे। यादृगप्रतिघं तादृग् जगत् सदसदात्मकम्। सन्मात्रमात्रानुविधमच्छानुभवमात्रकम्। चिन्मात्रं भानमात्रात्म सर्वार्थात्मार्थवर्जितम्। सर्वमप्रतिघं शान्तं जगदेकं चिदम्बरे। अनिङ्गन मनाभास मात्मन्येवात्मनास्यताम्। अचला संविदेवास्ते स्थिरं कृत्वा यथा यथा तथा तथा भवत्याशु किमसत् किं च वापि सत्। शरीराण्यथ कर्माणि दुःखानि च सुखानि च यथा स्थितान्युपायान्तु यान्तु वा कस्य किं ग्रहः। इत्थमस्तु सदथान्यथास्तु वा मैव भूद्भवतु कोऽत्र सम्भ्रमः। मुञ्च फल्गुनिफले फलावहम् बुद्धवानसि कृतं परिभ्रमैः। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणस्य उत्तरार्धे अविद्योपाख्यानान्तर्गत विपश्चिदुपाख्याने निर्वाणबोधोपदेशो नाम त्रिचत्वारिंशदधिकशततमः सर्गः। अथ चतुश्चत्वारिंशदधिकशततमः सर्गः। मुनिरुवाच। सर्वथा भावभावेषु स्वप्नसंवेदनात्मसु नित्याप्रतिघरूपेषु किं बद्धं किं विमुच्यते।
खे दृष्टिभासां स्फुरणं यादृशं तादृशं जगत्। विपर्यस्यत्यविरतमबोधाल्लक्ष्यते स्थिरम्। यद्यथा पुरसंस्थानं चिरैरेति तदन्यताम्। जगदप्येवमनिशं वार्यावर्तो विवर्तवत्। भूम्यम्बरशैलादि भवत्यसदिदं क्षणात्। तस्मिन्नेव क्षणोदन्तैर्युगकल्पाभिधाः कृताः। जगत्स्वप्न इवाशेषमसदप्यनुभूयते। यन्नास्ति चेत्तन्निःशेषं चिदेवेत्थं कचत्यलम्। यथेदं नो जगत्तद्वच्छतानां खे शतानि हि। नृणां पश्यन्तु तेषां तु नान्योन्यमनुभूतयः। सरोऽब्धिकूपमेकानां दृष्टाः प्रत्येकमास्पदे। न तेऽन्योन्यं विदन्त्यन्यां दृश्यादिनियतिं क्वचित्। यथा जनशतस्वप्ननगराण्येकमन्दिरे तथा जगन्ति खे भान्ति खानिनो सन्त्यसन्तिनो। कचन्ति नृशतस्वाप्न पुराण्येकगृहे यथा। न च नाम कचन्त्येवं सन्त्यसन्ति जगन्ति खे। चिच्चमत्कारमात्रं स्वं स्वात्माङ्गं दृश्यमद्वयं सरूपमेव नीरूपं सकारणमकारणम्। दधत्याश्चित्स्वभावायाः संस्काराद्यविधाः कृताः। प्रतिमायाः प्रभाविन्या न संस्कारादयः पृथक्।
अपूर्वत्वात् स्मृतिः स्वप्नः सङ्कल्पार्थानुभूतिषु। स्वमृत्युअनुभवाद्यास्तु दृष्टार्थसदृशेषु च। इदं सर्गात्मसर्गादौ प्रतिमेव विजृम्भते। चिद्भामात्रात्मिका स्वच्छा नान्यन्नामोपपद्यते। ब्रह्मैव भाति जगदित्युक्तमुक्त्यानया भवेत्। न च भातं नवं तच्च ब्रह्मैवेदमतः स्थितम्। कारणं कार्यमित्युक्तः स पूर्वः स विशिष्यते। संस्कार इति तेनैष संस्कारः कृतिरुच्यते। तत्स्वप्नादावपूर्वोऽर्थो दृष्टान्त इति भाति यः। स संस्कारादिनामोक्तो न बाह्योऽर्थोऽस्ति चेतसि। वस्तु दृष्टं न दृष्टं च सच्चास्ते चेतनेव खे। स्वभावाद्भाति स्वात्मापि दृष्टवच्चातिजृम्भते। वेदान्तार्थात्मकं पूर्वसर्गाभावं प्रवर्तते। ततो वेद्यव्यवस्थाज्ञैः क्रियते स्वार्थसिद्धये। स्वप्ने तु जाग्रत्संस्कारो यस्तज्जाग्रत्कृतं नवम्। अजाग्रज्जाग्रदाभासं कृतमित्येव तद्विदः। ततो वायाविवास्पन्दाश्चित्ते भावाः स्थिताः स्वतः। ते स्वतः सम्प्रवर्तन्ते कात्र संस्कारकर्तृता। एकं तथा च चिन्मात्रं स्वप्ने लक्षात्मतिष्ठति। पुनर्लक्षाद्यतः स्वप्न एकमास्ते सुषुप्तकम्। चिद्व्योम्नि संवित्तिर्या सैव जगदुच्यते। सुषुप्तं प्रलयः प्रोक्तस्तस्मान्न्यायोऽयमेव सन्। एकमेव चिदाकाशं साकारत्वमनेकगम्। स्वरूपमजहद्धत्ते यत्स्वप्न इव तज्जगत्। एवं चित्परमाण्वन्तर्जगद्भावमिदं स्थितं। तदनन्यात्मचाभोगि स्वप्नादर्शतलेष्विव। चिद्व्योम संविन्मात्रं यत् परमाणुवदाततम्। अनादिमध्यपर्यन्तं तदेव जगदुच्यते। तस्माद्यत्र चिदाकाशमनन्तं सततं स्थितं। तत्रास्तीति जगद्भानं तदङ्गानन्यरूपि यत्। चिन्मात्र एव भुवनं त्वमहं चिन्मयं जगत्। इति न्यायाज्जगद्याति परमाणूदरेऽप्यजम्। तस्मादहं पराण्वात्मा समस्तजगदाकृतिः। सर्वत्रैव च तिष्ठामि परमाणूदरेऽपि च। चिन्मात्रपरमाणुः सञ्जगदात्माप्ययं नभः। यत्र तिष्ठाम्यहं तत्र पश्यामि भुवनत्रयम्। अहं चित्परमाण्वात्मा तेन चित्परमाणुना। एकतामागतो वारि वारिणेव तदीक्षणात्। तदोजः सम्प्रविश्याहं स्थितस्तदनुभूतिवत्। अन्तस्थ त्रिजगद्रूपो यथाब्जे बीजमङ्कुरे। तत्र मे त्रिजगद्रूपमन्तः कचितमात्मनि। तथा तन्न तु तद्बाह्ये विद्यते केनचित् क्वचित्। यत्र यत्र यदा भाति स्वप्ने जाग्रदितीह वा।
स बाह्याभ्यन्तरं दृश्यं निजं चिद्भानमेव तत्। भाति स्वप्ने यदा जन्तोर्जगदानन्दमाततं चिदणोरेव तद्भानमात्मनस्तत्पदात्मना। व्याध उवाच। अकारणं चेद्दृश्यं तत् कथमेतत् प्रसिध्यति। सकारणं चेद्दृश्यं तत् स्वप्ने सर्गादिधीः कुतः। मुनिरुवाच। अकारणक एवायं सर्ग आदौ प्रवर्तते। समस्तकारणाभावाद्यतः सर्गात्मचिन्नभः। अकारणानां भावानामत्यन्तासम्भवादिह क्वचित् सप्रतिघः सर्गो न सम्भवति कश्चन। ब्रह्मेदमित्थमाभाति भास्वरं चित्स्वभावतः। सर्गादिशब्दपर्यायमाद्यन्त परिवर्जितम्। इत्यकारणके सर्गे कचति ब्रह्मरूपिणी। परस्यावथवा भासे नित्यात्मावयवात्मना। अनानात्वेऽपि नानात्वे ब्रह्मण्यब्रह्मरूपिणी। अनाकारेऽपि साकारे कचत्यप्रतिघं प्रति। तद्ब्रह्मैव निराकारं चिद्रूपत्वात् स्फुरद्वपुः। साकारमिव भातात्म भूत्वा स्थावरजङ्गमम्। देवर्षिमुनिभारूपं करोति नियतिं क्रमात्। विधींश्च प्रतिषेधांश्च देशकालक्रियादिकान्।
भावाभावग्रहोत्सर्ग स्थूलसूक्ष्मचराचराः। अर्था व्यभिचरन्त्येते नियतिर्नाखिलास्ततः। ततः प्रभृति भावानां सकारणकतां विना सैकतादिव तैलानां न सम्भवति सम्भवः। नियतिर्नायकश्चैव ब्रह्मतश्चाङ्गमात्मना। स्वाङ्गेन संयमयति करेणेव निजं करम्। अबुद्धिपूर्वं चानिच्छमेवमेव प्रवर्तते। काकतालीयवत्स्पन्दादावर्ता इव वारिणी। सन्निवेशो हि नियतिस्तां विना प्रतिघोदयम्। ब्रह्म स्थातुं न शक्नोति तच्च सर्वात्मताक्षयम्। एवं सकारणं सर्वं सर्वदा दृश्यमण्डलम्। यस्य सर्गे यतः कालात्ततः प्रभृति तं प्रति। भात्यकारणकं ब्रह्म सर्गात्माप्यबुधं प्रति। तं प्रत्येव च भात्येष कार्ये कारणदृग्भ्रमः। काकतालीयवत्सर्गे स्थिते त्वावृत्तिवृत्तिवत्। इदमित्थमिदं नेत्थमितीयं नियतिः स्थिता। सकारणत्वं भावानामवश्यं भाविनि क्रमे। जाग्रत्स्वप्नदृशो नेह सम्भवन्त्यपकारणाः। यथा स्वप्नेऽखिलामम्बु संक्षोभात् प्रलयभ्रमाः। दृश्यते कारणं तत्र श्रूयतामनुभूयता।
सर्ववस्तुषु कचन्ति सर्वदा युक्तयः स्फटिकशुक्तयो यथा। भावनानुभव एव स स्वयं शक्तिमान् जयति जीवितात्मकः। इत्यार्षे श्रीवासिष्ठमहारामायणे वाल्मीकीये देवदूतोक्तमोक्षोपायेषु निर्वाणप्रकरणस्य उत्तरार्धे अविद्योपाख्यानान्तर्गत विपश्चिदुपाख्याने शवोपाख्याने पदार्थविचारो नाम चतुश्चत्वारिंशदधिकशततमः सर्गः। अब आगे इस Yoga Vasishtha महारामायण के निर्वाण प्रकरण के उत्तरार्ध के 143 और 144 में सर्ग में पांडित्य की प्रशंसा की गई है। मेधावी पंडितः पंडिताः समदर्शिनः इत्यादि जो गीता के वाक्य हैं उसके अनुसार, और बाद में चित्त ही जगत है, चित्त अर्थात चित्ती चैतन्य, ये जो अवेयरनेस है यही जगत है, इसका युक्ति पूर्वक समर्थन किया गया है। मुनि बोले, हे व्याध, जो परम धाम रूपी गंतव्य स्थान के मार्ग के ज्ञाता हैं तथा जिन्हें आत्मज्ञान का पूर्ण बोध है, ऐसे पंडित जिस गति को प्राप्त होते हैं उसके सामने इंद्र का ऐश्वर्य जीर्ण शीर्ण तृण के समान तुच्छ है। मुझे तो पाताल, भूतल और स्वर्गलोक में कहीं भी ऐसा सुख अथवा ऐश्वर्य नहीं दिख रहा है जो पांडित्य से बढ़कर हो। यं लब्ध्वा नापरं लाभं मन्यते नाधिकं ततः, यस्मिन् स्थितो न दुःखेन गुरुणापि विचाल्यते।
जैसे ज्ञान हो जाने से माला में सर्प की भ्रांति तुरंत मिट जाती है, वैसे ही ज्ञानी की दृष्टि में यह अविद्यात्मक दृश्य प्रपंच क्षण मात्र में ब्रह्म रूप में परिणत हो जाता है। ब्रह्म का जो प्रतिभास है वही यह जगत कहा जाता है, प्रतिबिंब। इसी कारण ये पृथ्वी आदि पंचभूत कहाँ हैं और इनका कारण कहाँ है, अर्थात जगत की उत्पत्ति में इन कारणों की अपेक्षा नहीं है। जैसे स्वप्न दृष्टा को स्वप्न में दिखने वाले मनुष्यों की स्थिति काल्पनिक है, वास्तविक नहीं है, उसी प्रकार जागृत स्वरूप स्वप्न में दिखने वाले मनुष्यों की स्थिति भी पूर्व कामना के अनुसार कल्पित ही है, यथार्थ नहीं है। हे व्याध, जैसे स्वप्नावस्था में तुम्हारे अंतःकरण के संकल्प में नगर दिखता है, वैसे ही ब्रह्म के संकल्प में यह सृष्टि वर्तमान है। और जैसी कार्य कारणता तुम्हारे स्वप्न काल में कही गई है, वैसी ही कार्य कारणता यहाँ भी है। यद्यपि यह संपूर्ण जगत असत है, तथापि स्वप्न की तरह इसका अनुभव होता है। यदि जगत नहीं है यों कहा जाए तो पूर्ण चेतन ही इस रूप में विकसित होता है। जैसे हम लोगों का यह जगत है, वैसे ही आकाश में अन्य प्राणियों के लाखों जगत हैं, परंतु उनकी परस्पर अनुभूति नहीं होती। सरोवर, सागर और कूप में पृथक पृथक निवास करने वाले मेढकों को अपने अपने निवास स्थान का ही अनुभव रहता है। उन्हें परस्पर एक दूसरे के दृश्यादि का कुछ भी ज्ञान नहीं रहता। जैसे एक ही घर में सैकड़ों मनुष्यों के सैकड़ों स्वप्न नगर अलग अलग भिन्न भिन्न होते हैं, उसी प्रकार आकाश में बहुत से जगत भासित होते हैं, परंतु अज्ञानियों के अनुभव में आने से ही उन आकाशीय जगतों की सत्ता है।
और ज्ञानियों के अनुभव का विषय न होने से वे असत हैं। जैसे एक घर में सैकड़ों मनुष्यों के सैकड़ों स्वप्न नगर विकसित होते हैं और नहीं भी होते हैं, उसी तरह आकाश में जगत है और नहीं भी है। हम्म। सदसच्चाखिलं जगत। यह भुवन चिन्मात्र में स्थित है। त्वम अहम आदि रूप जगत भी चिन्मय है। इस न्याय से उत्पन्न न होता हुआ भी जगत परमाणु के अंदर तक चला जाता है, अर्थात अत्यंत सूक्ष्म हो जाता है। मैं परमाणु रूप हूँ, अतः समस्त जगत के आकार में स्थित हूँ। इसी कारण मैं सर्वत्र यहाँ तक कि परमाणु के अंदर भी विद्यमान हूँ। यह चिदाकाश रूप मैं चिन्मात्र परमाणु होकर जगत रूप से जहाँ स्थित रहता हूँ, वहीं तीनों लोकों को देखता हूँ। मेरे अंतरात्मा में तीनों लोकों का जैसा रूप विकसित होता है, वैसा बाहर नहीं होता, क्योंकि कहीं भी किसी ने उसे देखा नहीं है। स्वप्न अथवा जागृत में जब जब अथवा जहाँ जहाँ जगत का जो जो और जैसा जैसा भान होता है, वह सब बाह्य एवं आभ्यंतर सहित समस्त दृश्य चेतन आत्मा का ही भान है। आत्मा के बिना कोई भी इंद्रिय, प्राण, मन, बुद्धि कुछ भी काम नहीं करता। तो जो कुछ दिखता है वह आत्मा के कारण ही है, अतः आत्मा ही है। जब स्वप्न में प्राणी का विस्तृत जगत भासित होता है, तब वह चिदणु स्वरूप आत्मा का ही भान होता है और वह स्वप्न स्थान रूप से होता है, स्वप्न के जैसा होता है।
यल्लाभान्नापरो लाभो यत्सुखान्नापरं सुखं यज्ञानान्नापरं ज्ञानं तद्ब्रह्मेत्यवधारयेत्। यद्दृष्ट्वा नापरं दृश्यं यद्भूत्वा न पुनर्भवः यज्ञात्वा नापरं ज्ञेयं तद्ब्रह्मेत्यवधारयेत्। तिर्यगूर्ध्वमधः पूर्णं सच्चिदानन्दमद्वयम् अनन्तं नित्यमेकं यत्तद्ब्रह्मेत्यवधारयेत्। अतद्व्यावृत्तिरूपेण वेदान्तैर्लक्ष्यते द्वयम् अखण्डानन्दमेकं यत्तद्ब्रह्मेत्यवधारयेत्।